हाई दोस्तों आइटेक मैं आप सभी रोगों का स्वागत है अगर आपके स्मार्टफोन में 2GV RAM है, 4GV RAM है या फिर आपके स्मार्टफोन का प्रोसेसर जो है वो बिल्कुल लो है जब भी आप गेम केलते हैं तो गेम लाग करने लगती है ग्राफिक्स प्रोपर रेंडर नहीं होते है या फिर स्मार्टफोन थोड़ा सा हैंग होने लगता है तो आप इस वीडियो को पूरा देखेगा क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी एप के बारे बताऊंगा जिसका यूज करके आप अपने स्मार्टफोन के प्रोसेसर को बूश्ट कर सकते हैं या फिर उसे ओवर क्लॉक कर सकते हैं आसान सब्दों में कहें तो उसकी ताकत को आप दो गुना बढ़ा सकते हैं जब आपके smartphone की प्रोसेसर की ताकत दोगुना हो जाएगी तो simple सी बात यार गेम में lag आपको देखने को नहीं मिलेगा और साथ साथ में graphics भी बिलकुल मखन की तरह चलने वाले हैं तो चले मैं आपको बताता हूँ कि यह सब कुछ आप कैसे कर सकते हैं तो वीडियो को पूरा देखेगा और वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब ने क्या चैनल को सब्सक्राइब कर लो तो चले वीडियो स्टार्ट करते हैं मिरना विरफान और आप देख रहे है करें बट मैं आप से कहूंगा कि आप बेजिक मोड को ही पहले ट्राइब करें और फिर अगर आपको लग रहा है कि वह आपका फॉन लाग कर रहा है अभी भी गेम सही से नहीं चल रही तब भी आपको एक्स्ट्रीम मोड को यूज करना है और इनी मोड के अंदर आपको कुछ आपको प्संदेखने को बिल जाते है जैसे कि आप अपने स्मार्टफून की स्पीड बढ़ाना चाहते है या फिर बेटरे अपनाइज करना चाहते है या फिर स्टेबिलिटी रखना चाहते है तो किस तरह से आप इसे यूज कर सकते है ओर एक्गले के लिए तो ゃो सिंपल से लेकर अगर मैं बात करूँ प्रोसेसर से लेकर सारी चीज़ को optimize कर लेगी, boost कर देगी overclock कर देगी, अब यहाँ पर सारा काम complete हो चुका है, touch screen to continue और हो सकता है कि यहाँ पर कुछ आपको add वगरा जो है वो देखने को मिलें, इसके बाद app को आपको close नहीं करना है, सीरे आपको game start करनी है, और जैसे आप game खेलेंगे तो आपके जो graphics से वो तो boost होंगे होंगे, साथ साथ में जो frame rate वो भी आपको काफी कमाल का देखने को मिलेगा, एक और बात कहना चाहूंगा, कि अगर प्रोसेसर की power boost होती है, या फिर दो गुना वो ताकत से काम करता है, तो यहाँ पर आपका smartphone heat हो सकता है देखे, अगर आपके smartphone में hit sync लगी हुए, तो अच्छी बात है, बट अगर नहीं है तो आपका smartphone थोड़ा बहुत heat होगा तो हो सकता है कि इस app को use करने के बाद, थोड़ा सा hitting issue देखने को आपको मिले, मगर यह तभी आपको देखने को मिलेगा ना, जब आप इस app को use करेंगे, हो सकता है कि hitting issue आए ना, तो आप इस app को try करें, उसके बाद आप जोड़ से मुझे comment करें के बताना, और वीडियो को like ने किया, वीडियो को like कर लेना, चैनल को subscribe ने किया, चैनल को subscribe कर लेना, और वीडियो को share कर देना अपने सभी gamers, friends को ताकि उन्हें भी इस app के बारे हैं बता चल जाए तब तक लिए ध्यान रखना दोस्तों, take care, bye